Hi friends, welcome back to the channel simple living and cooking. आज मैं आपको sprout maker कैसे यूज़ करते हैं वो बताने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने sprout maker ऑनलाइन परचेज किया है। मैंने यहाँ पे तीन लेयर वाले sprout maker का इस्तेमाल किया है। मार्केट में दो लेयर वाले sprout maker भी आसानी से मिल जाते हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से sprout maker परचेज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे sprout maker के तीन लेयर में तीन नोब लगे हुए हैं और वो भी रेड कलर के। सबसे पहले sprout maker को यूज़ करने के लिए मैंने यहाँ पे काले चने को आठ घंटे के लिए सोक कर लिया है। यहाँ पे मैंने ग्रीन मूंग को भी आठ घंटे के लिए सोक कर लिया है। sprout maker का जो सबसे नीचे वाला हिस्सा है हम उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम इसके ऊपर जो लेयर है उसे रखेंगे। ये सबसे पहले वाला लेयर है। अभी हम इसमें काले चने को भर देंगे। यहाँ पे हमें लेयर को ज़्यादा नहीं भरना है। सारे चनों के बीच हम थोड़ा सा गैप रखेंगे ताकि ये अच्छे से अंकुरित हो जाए। अभी हम इसके ऊपर से थोड़ा सा पानी डालेंगे। नोब के आसपास के एरिए में हमें चने को नहीं रखना है, हम उसमें थोड़ा सा गैप रखेंगे ताकि नमी से जो चने हैं वो अच्छे से अंकुरित हो जाए। अभी दूसरे लेयर को भी हम ऐसे चनों से भर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे रेड वाला जो नॉब है नीचे वाला, वो ऊपर वाले नॉब के अपोजिट डायरेक्शन में है। ऐसे ही हमने तीन लेयर में इन नॉब को अच्छी तरह से रखना है सेट करके, और वो भी अपोजिट डायरेक्शन में रखना है एक दूसरे से। दूसरे लेयर में भी हम चने रख के उसमें स्प्रिंकल कर लेंगे थोड़ा सा पानी। देखिए यहाँ पे हम तीसरा लेयर लगाएंगे और उसके नॉब को भी हम अपोजिट डायरेक्शन में रखेंगे। अभी इसमें हम रखेंगे green moong. Green moong sprout maker में बारह घंटे में ही अंकुरित होना शुरू हो जाते हैं, बट जो काले चने हैं उसे अंकुरित होने में कम से कम छत्तीस घंटा टाइम लगता है। देखिए ऊपर का लेयर भी हमने अच्छी तरह से भर लिया है। नॉब के आसपास के एरिए में हमने मूंग नहीं रखा है। अभी इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा पानी को स्प्रिंकल कर लेंगे। बस अभी हमें इसके ऊपर के कैप को लगा लेना है और इसे चौबीस घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है।
24 घंटे के बाद हम इसके कैप को हटा देंगे। देखिए ग्रीन मूंग जो है वो अंकुरित होने लगा है। अभी हम इसको 12 घंटे के लिए और रखेंगे। सेकेंड लेयर को हम यहाँ पे ओपन नहीं करेंगे, हम इसे 36 घंटे के बाद देखेंगे। 36 घंटे के बाद आप देख सकते हैं काले चने भी अंकुरित हो गए हैं और ये बिल्कुल प्रॉपरली अंकुरित हो चुके हैं। अभी ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसी तरह तीसरे लेयर में भी चने अंकुरित हो चुके हैं। सबसे नीचे वाला जो हिस्सा है आप देख सकते हैं उसमें पानी अभी भी है और इसी के वजह से चने जो है वो अच्छे से अंकुरित हो गए हैं। तो आज मैंने आपको sprout maker कैसे यूज करते हैं वो बता दिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो then please like, share and subscribe my channel. Don't forget to press the bell icon.